तो minecraft का नया Snapshot आ चुका है, जिसमें भाई बहुत ज़्यादा टाइम ले लिया इस बार minecraft वालों ने। यहाँ पर नई नई चीज़ें ऐड की गई है, जिसमें से सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ हमारा आर्मरडीलो। तो ये हमारा ऐड हो चुका है भाई। तो आर्मरडीलो थोड़ा सा क्यूट एनिमल है, जो कि भाई इधर उधर घूमता है। अगर मैं इसको हिट करूंगा तो ये अपने शेल में घुस जाता है और घुसने के बाद थोड़ी देर बाद ये निकलता है। तो अभी थोड़ी देर में निकलने वाला हो रहा है, देखो इस तरीके से। मैं इसके पास भी खड़ा रहूँ तो भी ये निकल जाता है, और मैं चाहूँ तो इसके साथ फुटबॉल भी खेल सकता हूँ भाई, कुछ इस तरीके से। <laughs> ये सही में ना नया अपडेट अच्छा है। तो इसकी एक और ख़ास चीज़ है कि अगर मैं इसके पास ऐसे भग के आऊँगा तो ये एकदम से घुस जाएगा अंदर, क्योंकि ये डरता है थोड़ा सा। तो अगर मैं इसको मारूँ तो यहाँ पर मेरे को एक चीज़ ड्रॉप होगी, जो कि मेरे ख्याल से अभी ड्रॉप सिस्टम बनाया नहीं है। वैसे जब भी आर्माडिलो मरता है तो उससे ड्रॉप होता है ये स्काउट, जो कि आप सामने देख रहे हो। ये स्काउट काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है, क्योंकि इससे बनता है एक आर्मर। मैं रेसिपी चेक कर लेता हूँ कि इसकी रेसिपी क्या होने वाली है। तो टोटल आप छः आर्माडिलो को मारते हो तो छः आर्माडिलो से आपको Wolf Armor मिल जाता है, जो कि कुछ इस तरीके का होगा जो मेरे हाथ में है भाई। क्या मैं इसको अभी पहना सकता हूँ? पहना सकता हूँ। तो राइट क्लिक करना और मैं इसको पहना सकता हूँ। क्या शिफ्ट दबा के निकाल सकता हूँ मैं? अगर मैंने इसको एक बार पहना दिया तो फिर शायद से निकालना मुश्किल है मेरे ख्याल से। हाँ, निकालना मुश्किल है। आर्मर एक बार पहन गया, या शायद से इसकी भी एक इन्वेंट्री आ जाए राइट क्लिक करने पे, ऐसा हो सकता है। तो हम चेक कर लेते हैं भाई कौन कितना ज़्यादा डैमेज लेता है। तो देखो इसकी पूंछ बिल्कुल ऊपर है और एक इसकी पूंछ बिल्कुल ऊपर है। तो क्या करेंगे हम, इसके नीचे ना एक टीएनटी लगाएंगे या इसके सामने टीएनटी लगाएंगे, ठीक है। चेक करते हैं कि किसको कितना डैमेज मिलता है, उसी के हिसाब से हमें पता चल पाएगा कि कौन कितना पावरफुल है। ओके, मेरे ख्याल से ये वाला वुल्फ मर गया है, मर ही गया है भाई, ख्याल क्या है, सीधा मर ही गया है वो। ये भी बिल्कुल मैंने मुंह के सामने ही जलाया है इसको भी। ओके, ये बचा हुआ है, तो इसकी पूंछ कितनी हुई है वो चेक कर लेते हैं। बिल्कुल डाउन पे चली गई है, मतलब कि अगर थोड़ा सा हिट लगेगा तो ये मर जाएगा। तो टीएनटी का जितना एक्सप्लोजन है ना, ये पूरा का पूरा सह लेता है एक बार में ही। तो हमारा Trial Chamber थोड़ा सा और एडवांस हो चुका है, जहां पर आपको अलग अलग चीज़ें मिलेगी, जैसे कि यहाँ का ट्रायल स्पूनर जो कि कुछ ही कुछ ही टाइम पे चलता है। आप इसमें की वगैरह नहीं मार सकते, डायरेक्ट अपने आप ही चलेगा, मतलब आधे आधे घंटे में एक्टिवेट होगा। और यहाँ से निकलने वाली है भाई ब्रीज, अरे मैं क्यों गिर गया। तो ये ब्रीज मिलने वाली है। और ब्रीज में भी एक अपडेट किया गया है कि जैसे आप इनको एरो मारते हो ना, तो एरो इनको लगेंगे नहीं, बल्कि वो उल्टे ही आपको भी लग सकते हैं। कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि एरो खुद को भी लग सकते हैं। तो अब बात आती है कि इनको मार के क्या मिलेगा। तो इनको मार के मिलेगा भाई एक चीज़, जो कि आपको मिलेगा ये विंड चार्ज। ये विंड चार्ज कभी तो चार मिलते हैं, कभी ज़्यादा भी मिल सकते हैं, कम ज़्यादा मिलते रहते हैं। तो चलो भाई इस पिक के ऊपर ट्राई करते हैं कि कितने में मरता है ये। डैमेज देता है भाई। आ, ये लग भाई, इसका जो रेडियस है ना थोड़ा कम है। देखो अगर मैं मार दूँ, मैंने तीन मार दिए इसको, और लग जा भाई चार, पाँच छः, भाई ये डैमेज तो मिल रहा है, इफेक्ट में तो अच्छा है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा ले लेता है। तो इस अगर मैं इसको सीधा फेंकूं, इसकी सबसे खास बात यह है कि ये ड्रॉप नहीं होता भाई। जैसे स्नो बॉल होती है, अगर मैं स्नो बॉल से निशाना लगाऊं, जैसे ऊपर फेंक देता हूं तो देखो धीरे धीरे ड्रॉप हो जाते हैं नीचे, लेकिन ये ड्रॉप नहीं होता। ये देखो बिल्कुल सीधी जाती है ऐसे करके, देख रहे हो कितना सीधी जा रही है। चलो इसको एंड में ट्राई करते हैं कि एंड में कितना अच्छा काम करता है। जैसे कि मैं इतने दूर निशाना लगाना चाहता हूँ, बिल्कुल देखो सही निशाना लगाना पड़ेगा और ये काम करता है। अरे भाई क्या खतरनाक है। तो कितना भी दूर हो, देखो जैसे मैं इतनी दूर से मारना चाहता हूँ, बिल्कुल सही निशाना लगाना है, बिल्कुल जितना है उतना ही मारोगे तो वो फूट जाएगा। लगा उसको फूट गया, देख रहे हो भाई निशाने कितने खतरनाक है। तो भाई ये निशाने लगाने के लिए ना बहुत तगड़ी चीज़ है। अगर आपने ब्रिज पकड़ लिया है तो एंडर ड्रैगन को मारना और ज़्यादा आसान हो गया है। जैसे मैं उसे फोड़ना चाहता हूँ, बिल्कुल सही निशाना, और ये फूट जाएगा। देखो फूटा, और वो दूर का फोड़ना है तो सही निशाना और वो भी फूट जाएगा। क्या मैं इसको फोड़ सकता हूँ लगे हुए को? ओके, इसको फोड़ना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है मेरे को, क्योंकि ओ फूट जाता है। अगर सही से निशाना लगाए तो फूट जाता है। पता क्या रहता है, ये जालियों के बीच में रहता है ना, तो इसलिए दिक्कत करता है। तो नीचे से देखते हैं, नीचे से क्या लग पाता है जाली के अंदर। वैसे अगर निशाना देखा जाए बिल्कुल सही सटीक निशाना तो फूट सकता है। बाकी आप कोई सा भी हो वो फोड़ सकते हैं। देखो ये भी फूट जाता है, कोई मुश्किल नहीं है। आप देखो ड्रैगन पे भी मार सकते हैं क्या, चेक करते हैं। वो ड्रैगन पे काम कर रहा है, अभी भी काम कर रहा है, अभी भी काम कर रहा है भाई। तो यहाँ पर अब आपको चेस्ट नहीं दिखेंगे, पहले आपको चेस्ट दिख रहे थे ना, देखो जैसे यहाँ पर चेस्ट दिख रहे हैं, तो ऐसे सब जगह आपको चेस्ट नहीं दिखेंगे। यहाँ पर मिलने वाला है अब एक वोल्ट, जहाँ पर मिलता है सामान। देखो एक वोल्ट होता है, कुछ इस तरीके का एक वोल्ट मिलेगा जिसके अंदर देखो सामान दिख रहा होगा आपको, अलग अलग सामान बता रहा है क्या क्या सामान है। तो इनको निकलवाने के लिए आपको चाहिए एक trial key, जो कि आप खोलोगे तो आपको मिल जाएगी कुछ भी एक सामान, कुछ भी नहीं मतलब कि मल्टीपल जितने भी सामान दिखा रहा है वो सारे, उनमें से ज़्यादातर। जैसे कि मेरे को शार्पनेस फोर मिल जाएगी, फॉर्चून वन और कुछ इस तरीके की अनब्रेकिंग टू। पहले सामान में मिल रहे थे ना, अभी सामान में नहीं है, अब ये की से मिलेंगे। तो बात आती है यहाँ पर मेन रूम कौन कौन से होने वाले हैं। मेन रूम देखो यहाँ पर वही है जहाँ पर मिलेंगे आपको वोल्ट। जैसे कि ये एक बड़ा रूम है, ये मेन रूम होने वाला है। एक मेन रूम होने वाला है ये ये सबसे बड़े वाला मेन रूम है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे वोल्ट मिल जाएंगे आपको। और यहाँ पर एक मेरे को एक अजीब सा रूम मिला जो कि यहाँ कोने पे है, जिसके अंदर एक बेड है और एक रूम है। इसके अंदर भी एक सूट होता है। देखो प्रोजेक्टाइल प्रोटेक्शन फोर, प्रोटेक्शन थ्री, अनब्रेकिंग थ्री के साथ और एफिशिएंसी थ्री और कितनी सारी चीज़ें हैं भाई। ये एक छुपा हुआ रूम होता है जो कि आपको ढूंढना पड़ेगा खुद ही, क्योंकि ये ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल है। ओहो ये दिखता है, देखो यहीं से कोने से दिख रहा है हल्का सा, तो हमें नज़रें रखनी पड़ेगी इन पे, जालियों पे। जब भी ऐसे कोने पे चलते चलते जाली आए तो इसका मतलब यहाँ पर रूम है। तो यहाँ पर एक अपडेट और किया गया है जो कि भाई सबसे अच्छा अपडेट होगा जो रेडस्टोन वगैरह यूज़ करते हैं। तो होपर में एक अपडेट कर दिया कि इसकी स्पीड बढ़ा दी है। देखो दिखाता हूँ। तो पहले इतनी स्पीड नहीं थी, पहले थोड़ी सी स्लो थी, आराम आराम से जाया करता था, लेकिन अब थोड़ी सी स्पीड इसकी बढ़ गई है, जो कि अच्छी बात है।
ये अच्छा काम कर रहे हैं। इसी के साथ एक काम और कर दिया है कि इनकी जो ट्रेड है वो भी बदल दी गई है।
हाँ।
तो माइनक्राफ्ट के सारे खास अपडेट मैंने आपको बता दिया, कुछ छूट गया हो तो भाई मेरे को बताना। बाकी आज की वीडियो को यहीं पर ही खत्म करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं गेम के एपिसोड में।